नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शब्द और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है Banking Sector Reforms, यानी कि बैंकिंग सेक्टर में कौन-कौन से सुधार हुए हैं स्पेशली 1991 के बाद में। जैसा कि हम जानते हैं कि हम यहाँ पर बैंकिंग एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की जो यूनिट है for UGC NET Commerce और UPHSC assistant professor commerce के लिए हम यहाँ पर कवर कर रहे हैं। तो आप इसके रिगार्डिंग कोई भी वीडियो आप यहाँ पर देख सकते हो। मेरी मैंने मेरे चैनल पर मैंने बहुत सारी प्लेलिस्ट बना रखी हैं जिसमें हमने business environment, business management, human resource management और अभी हमारी जो करंट में अभी चल रही है बैंकिंग की जो यूनिट है वो सारी आप सारी ही आप जो यूनिट है वो चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर, कर, कर दिया करिए और सब्सक्राइब भी कर सकते हो मेरे चैनल को अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो में। Banking Sector Reforms का मतलब यहाँ पर यहाँ यहाँ पर यह है कि जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियोज़ में बता रखा है कि जब भी हम इंडिया की फाइनेंशियल हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हम इसको दो भागों में बांटते हैं। एक 1991 से पहले की पहले का एरा या फिर पहले का फेज़ और उसके बाद का जो फेज़ है LPG रिफॉर्म्स के बाद का जो फेज़ है जिसको हम 1991 का के बाद की जो चीज़ें कहते हैं। तो आज जो हम देख रहे हैं मॉडर्न टाइम्स में उसका असर जो 1991 में हुआ था उसका असर आज भी दिखता है और उसकी कंटिन्यूएशन आज भी चल रही है। यानी कि इसके जो सुधार हैं वो अभी भी लागू हैं, चलते जा रहे हैं और इसमें और भी ज़्यादा सुधार होते जा रहे हैं अभी तक। और देखिए यहाँ पर रिफॉर्म्स के चक्कर में बहुत सारी कमिटीज़ बैठी हैं और कई लोगों ने कई कई लोगों ने मिलकर और कई एक्सपर्ट्स ने मिलकर बहुत सारी कमिटीज़ बिठाई हैं और उनकी reports भी दाखिल की गई हैं, सबमिट की गई हैं गवर्नमेंट के पास में, और गवर्नमेंट ने उसमें से बहुत कुछ माना भी है, बहुत कुछ नहीं भी माना है, ठीक है। तो इसका जो लिस्ट है कमिटीज़ का वो बहुत ही ज़्यादा वास्ट है और आपको सारी ही नहीं पढ़नी है। मैं आपको एक इसकी लिस्ट दे दूंगा, आप वहाँ से पढ़ सकते हो और ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो मैं यहाँ पर उसको डिटेल डिटेल में कवर कर दूंगा। हम यहाँ पर बेसिकली तीन जो कमिटीज़ हैं बेसिक और सबसे मेजर जो कमिटीज़ है उनके बारे में डिस्कस करेंगे और बाकी कुछ का हम मैं यहाँ पर नाम आपको बता दूंगा। इसके अलावा आपको जो ये लिस्ट है वो मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो अभी हम समझ चुके हैं LPG के बारे में, ठीक है। LPG में लिबरलाइजेशन, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन हुआ था। जैसे कि हम नाम से ही लिबरलाइज किया था, हमारी इकॉनमी को लिबरलाइज किया गया था, इसको उदार बनाया गया था, बहुत सारे चीज़ों के लिए खोल दिया गया था, ओपन कर दिया गया था, प्राइवेटाइज कर दिया गया था चीज़ों को। जो चीज़ कंट्रोल गवर्नमेंट के पास था उसमें डी रेगुलेशन किया गया था, उसको रेगुलेशन कम किया गया था। और ग्लोबलाइजेशन का मतलब आप जानते हो कि हमारा जो देश है वो बाहर की दुनिया के लिए ओपन हो गया था सही मायनों में, ठीक है, यानी कि ट्रेड के मामले में। तो ये चीज़ हुई थी LPG में और इसी के लिए यहाँ पर banking reforms करने बहुत ज़रूरी थे क्योंकि बाहर की कंपनी आ रही है, प्राइवेटाइज हो जा रहा हो जा रहा है, सब कुछ लिबरल हो रहा है और रेगुलेशन की ज़रूरत कम पड़ रही है। हम डीरेगुलेट करना चाहते हैं चीज़ों को, थोड़ा आज़ाद करना चाहते थे, इसलिए हमने बैंकिंग banking sector में भी बहुत सारे रिफॉर्म्स किए हैं। तो इसके लिए सबसे पहली जो कमेटी, सबसे मेजर कमेटी जो थी उसका नाम था narasimham committee 1991 वाली। यानी कि 1991 में जैसे ही आप, आपके LPG LPG रिफॉर्म्स होते हैं उसी समय यहाँ पर RBI ने एक कमेटी गठित गठित करी थी, उसको बनाया था और नरसिम्हम, डॉक्टर नरसिम्हम थे उनके चेयरमैनशिप में ये कमेटी बैठी थी, अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे में बैठी थी और इसने जो अपनी रिपोर्ट है वो सबमिट कर दी थी कुछ दिनों बाद। तो इसमें क्या क्या चीज़ें बताई गई थी, क्या क्या रिकमेंडेशन दिए गए थे, उसके बारे में डिस्कस करेंगे, बहुत ही ज़्यादा डिटेल में समझेंगे।
तो सबसे पहली बात जो Narasimham committee ने बोली थी वो थी फोर टीयर प्रोग्राम को लागू करने की बात। फोर टीयर प्रोग्राम क्या है मैं अभी आपको बताता हूँ। फोर टीयर प्रोग्राम में कहा गया था कि जो बैंकिंग सेक्टर है उसमें उसको उसमें सिर्फ फोर टीयर्स होने चाहिए, यानी कि सबसे ऊपर लेवल पर होना चाहिए आपका सबसे बड़े बड़े बैंक्स, जो इन्होंने कहा था कि इनकी संख्या कम करके चार कर दी जाए, चार बड़े बैंकों को सबसे ऊपर रखा जाए, उसके बाद में उसका सुपरवाइजरी रोल दिया जाए कुछ को जो सपोर्ट करने वाली जो बैंक होंगे उनको। और इसके अलावा तीसरे सेक्टर में आएगा आपका जैसे नाबार्ड और नाबार्ड जैसी संस्थाएँ होंगी जहाँ पर रेगुलेशन को हम डी रेगुलेट करेंगे या फिर कहते हैं डिसेंट्रलाइज करेंगे, यानी कि आरबीआई का जो काम है उसको थोड़ा वर्कलोड उसका कम करेंगे, इसीलिए उन्होंने सुपरवाइजरी फंक्शन बताए थे बैंकों के, ठीक। और लास्ट में हमारे लोकल एरिया बैंक्स को जो होंगे, छोटे छोटे बैंक होंगे जो लोकल एरिया में रूरल एरियाज में बैंकिंग सेक्टर को पहुंचाएंगे। तो ये इन्होंने सबसे पहली बात बोली थी, फोर टीयर प्रोग्राम लागू करने की बात कही थी, फोर टीयर स्ट्रक्चर लागू करने की बात कही थी बैंकिंग सेक्टर में, जिससे ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी और कंपटीशन भी बढ़ेगा। सुपरवाइजरी वाला मैं आपको बता चुका हूँ सेकंड पॉइंट। और इसके बाद सबसे बड़ी बात जो रिकमेंडेशन करी थी इन्होंने Narasimham committee ने, वो था आपका सी आर आर और एस एल आर में रिडक्शन करना। इन्होंने कहा था कि फेज रिडक्शन होना चाहिए सी आर आर और एस एल आर का। सी आर आर और एस एल आर का रिडक्शन करने से ये होता है कि आपका जो बैंक है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोन प्रोवाइड कर सकता है और अपना प्रॉफिट जनरेट कर सकता है और इनको ज़्यादा छूट मिल जाती है। सी आर आर और एस एल आर में जो होता है पैसा ज़्यादा फंस जाता है बैंक का, कई बार ये जो रेशियो था बहुत ज़्यादा होता था, इसका चालीस पचास परसेंट आपका बैंक का पैसा जो है डिपॉजिट्स का पैसा वो फंस जाता था, यानी कि उसको रेशियो मेंटेन करना पड़ता था। तो इसको कम करने की बात कही थी इस कमेटी ने। इसके बाद में एक और बात कही थी कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो के बारे में। जब बेसल हम नॉर्म पढ़ेंगे, बेसल नॉर्म्स पढ़ेंगे, तब इसको हम ज़्यादा डिटेल डिटेल में समझेंगे। अभी आप ये समझ लीजिए कि जो सी ए आर का कॉन्सेप्ट है वहाँ पर बताया जाता है कि आपको कितनी अपनी स्ट्रेस एसेट जो होती हैं उनको कितना उनका उनका कितना पोर्शन आपको सेफ रखना चाहिए, सिक्योर रखना चाहिए कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा दिक्कत ना हो, एन पी ए आपका ना बढ़े, इसके लिए उन्होंने बात कही है। तो इसको इन्होंने कहा कि आठ परसेंट या फिर बेसल नॉर्म्स के अकॉर्डिंग आपको रखना है, तो ये बात कही थी। इसके अलावा सबसे बड़ी बात यहाँ पर कही गई थी abolition of branch licensing policy. इसका मतलब ये था कि हर बैंक के पास ऑप्शन नहीं था, पहले बहुत दिक्कत होती थी अगर आपको ब्रांच अपनी बढ़ानी है, अपनी ब्रांच जो है दूसरे शहरों में खोलनी है, एक शहर में कई सारे ब्रांचेस खोलनी है, तो उसके लिए आपको बहुत सारी परमिशन लेनी पड़ती थी, आपको लाइसेंसिंग लेने की ज़रूरत पड़ती थी, लाइसेंस लेने की ज़रूरत पड़ती थी। इसको ख़त्म कर दिया गया था इस कमेटी के माध्यम से, ठीक। इसके बाद में जो होता है classification of assets and disclosure, full disclose करो अपने अकाउंट्स जो है अपने रखते हो तो ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए अकाउंट्स रखने में, तो तो बात नॉर्मल है, ठीक है। उसके बाद डी रेगुलेशन ऑफ इंटरेस्ट रेट्स, ये बहुत बड़ी बात थी। अभी हमको सुनने में नहीं लगता है कि ऐसा होता होगा, लेकिन तब होता था कि आरबीआई के माध्यम से होता था कि आपको हर बैंक के पास डिसाइड होता था कि एक बैंक आरबीआई डिसाइड करती थी कि आपको आपके डिपॉजिट्स के ऊपर कितना इंटरेस्ट देना चाहिए, वही वो आपको वही आप इंटरेस्ट दे सकते थे, इससे ज़्यादा और उससे कम नहीं दे सकते थे। इसको डीरेगुलेट किया गया, यानी कि आरबीआई कहती है कि कोई भी बैंक अपने हिसाब से इंटरेस्ट रेट चार्ज कर सकती है या लगा सकती है, ठीक है। तो ये चीज़ अभी बहुत सिंपल लग रही है, लेकिन उस टाइम पे बहुत दिक्कतें थी, ठीक है।
तो ये भी यहाँ पर बंद किया गया, डीरेगुलेट किया गया इसको। इसके बाद setting of access setting of asset asset reconstruction A R F जो है लोन रिकवरी के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से लोन आपका रिकवर हो जाए इसके लिए इन्होंने ए आर एफ फंड बनाया। और सबसे बड़ी चीज़ जो आपको इसमें याद रखनी है कमेटी में वो था आपका नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में आर बी आई ने लैब्स बनाए थे, आर बी आई ने लैब्स बनाने की परमिशन दी थी, इसके लिए गाइडलाइन जारी करी थी। लैब्स होते हैं लोकल एरिया बैंक्स, जो छोटे छोटे एरियाज़ में, रूरल एरियाज़ में बैंक्स खोलने की इजाज़त देते हैं या फिर छोटे छोटे एरिया के लिए बैंक होते हैं ये, ठीक। तो ये लैब्स भी बहुत ज़्यादा कारगर साबित हुए हैं, आज हम देख रहे हैं जैसा कि। और इसके बाद में हम अगली कमेटी देखते हैं। अगली कमेटी भी सेम नाम से है, 1998 की है बस, Narasimham committee 1998 वाली। तो इसमें यहाँ पर फिर से नरसिम्हन, जो नरसिम्हन थे हमारे चेयरमैन, उनके अध्यक्षता में ये चीज़ें करी गई थी। और फिर से गवर्नमेंट ने कहा कि आप फिर से इसकी एक, एक कमेटी बनाइए और फिर से रिकमेंड करिए कि आपने जो रिकमेंडेशन दी थी उसके हिसाब से हमने जो किया है वो कितना सही किया है, कितना गलत किया है, और आप एक बार फिर से कुछ बताइए यहाँ पर। तो इसके लिए यहाँ पर इन्होंने फिर से सिक्स प्रोग्राम बनाए थे, ठीक है, छः प्रोग्राम इन्होंने दिए फिर से <clears throat> और ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा इन्होंने ये कॉम्प्रहेंसिव वे में बताए हैं यहाँ पर, और इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलेंगी। तो सबसे पहला रिकमेंडेशन यहाँ पर दिया गया था सी ए सी का, यानी कि करंट अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी का, strengthening of strengthening banks in India by the current account convertibility and it recommend the merger of strong bank. जैसे कि वहाँ पर मैंने बताया था कि फोर टीयर बनाने की बात कही थी, और यहाँ पर भी इन्होंने सेम बात कही है जो अभी भी चल रहा है। जैसे कि आप देख रहे हो, जैसे मैंने आपको प्रीवियस बताया था कि जो बैंक्स का मर्जर है वो इसीलिए हो रहा है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़्यादा बैंक होते हैं तो ज़्यादा दिक्कत होती है उनको रेगुलेट करने में, उनको संभालने में, उनको उनको ऊपर सुपरवाइजरी रखने में, यानी कि उनको उनके ऊपर कंट्रोल रखने में। तो यहाँ पर कहा जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा बैंकों को आ, कम किया जाए, बड़े बैंक्स बनाए जाएँ और कम संख्या में बैंक बनाए जाएँ। तो यहाँ पर फिर से इन्होंने कहा करंट अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी के बारे में बात कही है। इसके बाद में एक नया कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया नैरो बैंकिंग का। <clears throat> नैरो बैंकिंग का मतलब यहाँ पर यह था कि एन पी एस को कम करने के लिए इन्होंने कहा कि छोटे छोटे जो छोटे छोटे लोन है वो हमको देने चाहिए, लोकल एरियाज़ वाले को लोन देने चाहिए, वो आपका लोन जो है वो जल्दी वापस कर देते हैं, उनको उनके पास पैसा जो होता है तो वो वापस करने की क्षमता रखते हैं। बी एक्ट है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 है, और S B I act nineteen fifty five है, और R B I act nineteen thirty four है। इसको सबको इन ऐसे जितने भी बैंक्स हैं बैंकिंग को रेगुलेट करने के लिए उन सबको रिव्यू किया जाए, उनके में कोई सुधार की जरूरत है तो उसको सुधार किया जाए। और सबसे बड़ी बात टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन की बात कही थी कि हमको टेक्नोलॉजी के साथ चलना चाहिए, बैंक्स को टेक्नोलॉजी के साथ चलना चाहिए, स्टाफ का जो ट्रेनिंग करनी चाहिए टाइम टाइम के ऊपर, उनके बैंक्स की जो स्टाफ है उनके अंदर प्रोफेशनलिज्म की भावना जगानी चाहिए कि उनके अंदर कोई प्रोफेशन जो है उनका वो बहुत ही गरिमामयी है और उसके हिसाब से उनको वर्क करना चाहिए, यानी कि कस्टमर सर्विस के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की बात कही थी इन्होंने। तो ये जो इतने भी रिकमेंडेशन दिए थे वो नरसिम्हन कमेटी सेकंड वाली ने या फिर 1988 वाली ने, इसमें बहुत सारी चीज़ें बताई हैं और इसके जो सुधार हैं अभी भी चलते ही जा रहे हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आपकी कमेटी थी। तो इन दो नरसिम्हन कमेटीज़ के बाद में हम सबसे बड़ी जो कमेटी आई है 2000 के बाद में, जो दो हज़ार तेरह में, उसको डिस्कस करते हैं, उसका नाम है nachiket mor committee. अगर आपके सामने कहीं भी आपको लिखा मिले nachiket mor committee 2013 वाली या फिर 14 वाली, तो आप सबसे पहले आपके दिमाग में लगेगा फाइनेंशियल इंक्लूजन के बारे में। फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब ये होता है कि हम हर एक व्यक्ति तक, हर एक इंसान तक, हर एक नागरिक तक कुछ चीज़ें पहुंचाना चाहते हैं, जैसे बैंकिंग है, इंश्योरेंस है, क्रेडिट है, एल आई सी है, मतलब जितना भी इंश्योरेंस, मतलब जो भी फाइनेंशियल फाइनेंस की जो चीज़ें हैं उस सभी तक पहुँचें, इसका ये मोटिव होता है फाइनेंशियल इंक्लूजन का। इस कमेटी का, nachiket mor committee का जो फॉर्मल नाम था वो था committee on comprehensive financial services for small businesses and low income households. देखिए नाम से ही पता चला है कि हमको यहाँ पर हर एक आ, समाज के हर एक तबके तक, हर एक व्यक्ति तक फाइनेंस की सुविधा है, फाइनेंस पहुँचाने का वर्क यहाँ पर करने का मोटिव था यहाँ पर। तो इसके ऊपर यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बताई गई थी, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई हैं। यूनिवर्सल इलेक्ट्रॉनिक बैंक अकाउंट, यानी कि जैसे कि हम आप देख रहे हैं कि हर एक इंसान का व्यक्ति का अकाउंट होना चाहिए, सभी का सभी का अकाउंट खुलना चाहिए बैंक में। Uniqueness access to payment services, deposit products and reasonable charges के साथ में यहाँ पर आपका एक्सेस हो, आपको पेमेंट सर्विसेज प्रोवाइड की जाए। Sufficient access to affordable formal credit, आपको फॉर्मल क्रेडिट मिले अफोर्डेबल रेट के ऊपर, क्रेडिट के बाद कही माने ना। Universal access to range of deposits and investment products as a investment के प्रोडक्ट्स के ऊपर आपको रीजनेबल प्राइस पर आपको इन्वेस्टमेंट के प्रोडक्ट भी मिले। इसके अलावा इंश्योरेंस एंड रिस्क मैनेजमेंट की बात कही है उन्होंने कि रीजनेबल चार्जेस के ऊपर आपको इंश्योरेंस मिलना चाहिए, रिस्क मैनेजमेंट आपको होना चाहिए। और राइट टू सूटेबिलिटी, आपको जो है राइट टू सूटेबिलिटी सूटेबिलिटी होना चाहिए, यानी कि आपको पास सब कुछ होना चाहिए। इन सब में जो इन सब चीज़ों की ज़रूरत आपको पड़ती है और हर एक व्यक्ति तक ये चीज़, ये सारी सुविधाएँ पहुँचनी चाहिए। तो यहाँ पर उन्होंने सिक्स विजन स्टेटमेंट दिए हैं ये। और जो nachiket mor committee है वो सबसे ज़्यादा बात करती है फाइनेंशियल इंक्लूजन के ऊपर। और फाइनली हम बात कर लेते हैं बहुत सारी कमिटीज़ की, और इसके अलावा भी बहुत सारी कमिटीज़ हैं जिनके हम नाम यहाँ पर सुनेंगे और सभी के जो बेसिक क्रक्स है वो आपको बताऊंगा। और इसके अलावा जो लिस्ट है वो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आबिद हुसैन कमेटी की। इसने बात की थी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के ऊपर, आबिद आबिद हुसैन कमेटी। इसके बाद एसी शाह कमेटी थी, इसके ने रिफॉर्म्स की बात करी थी एन बी एफ सी के ऊपर, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो होती है उनकी उनके रिफॉर्म्स की बात करी थी एसी शाह कमेटी ने। फिर आती है बिमल जालान कमेटी। बिमल जालान कमेटी के नाम से दो तीन कमेटी आई हैं, दो तीन कमेटीज़ बैठी हैं बिमल जालान के मतलब उनके अध्यक्षता में। तो एक जो कमेटी थी उसका काम था working on capital market infrastructure institutions, यानी कि एम आई आई के ऊपर इन्होंने काम किया था, मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशंस के ऊपर, ठीक। इसके अलावा बहुत सारी एक दो और हैं इनके, वो आप देख लीजिएगा। उसमें भंडारी कमेटी है, इसके का, इसका काम था आर आर बीज़ के ऊपर रिकमेंडेशन रिकंस्ट्रक्शन करने का काम था, आर आर बीज़ को रिकंस्ट्रक्ट करने का जो इन्होंने रिकमेंडेशन दी थी। फिर आता है Dev committee for pension scheme for unrecognised sectors, यानी कि पेंशन जो है सुविधा आपको अनरिकॉग्नाइज सेक्टर सेक्टर में भी या, या फिर या फिर इनफॉर्मल सेक्टर में भी दी जाए। Deepak Mohanty committee data information management, इसके ऊपर कहा इन्होंने। फिर आता है गोईपोरिया पैनल, ग्राहक सेवा सुधार के ऊपर बात कही गई, improvement improvement in customer services. फिर आता है Gadgil committee, lead banking system जो मैंने आपको बताया था नाइनटीन सिक्सटी नाइन के ऊपर आया था, उसके ऊपर भी इन्होंने रिकमेंडेशन दी थी लीड बैंकिंग सिस्टम के ऊपर। फिर आती है खुसराव कमेटी। खुसराव कमेटी ने एग्रीकल्चर क्रेडिट सिस्टम की बात कही है।
तो ये कुछ कमिटीज़ के मैंने नाम बताए हैं और इनके रिकमेंडेशन बताए हैं। इसके अलावा जो पूरी लिस्ट है मैं वो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हो, वहाँ पर आपको पूरी लिस्ट मिल जाएगी, आप उसे चेकआउट कर सकते हो, पढ़ सकते हो वहाँ पर, ठीक है। और ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो थी मैंने वो आपको तीन बता दी हैं, और इसके अलावा बहुत सारी है इंपॉर्टेंट। देखिए इंपॉर्टेंट इसमें कुछ कह नहीं सकते कि कौन सा पूछ ले आपसे एम सी क्यू में फिर या फिर किसी एग्ज़ाम में, ठीक है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा पता होनी चाहिए, लेकिन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपको पता ही होनी चाहिए, ठीक है। तो सो ये है, ये है एंड इस वीडियो का, और उम्मीद करता हूँ यहाँ पर आपको जानने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को। Thank you guys, God bless you all.